दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB tech में। आज है 19 मार्च 2024 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए अपडेट लोक सेवा आयोग से नए विज्ञापन को लेकर के। लोक सेवा आयोग की तरफ से कल नोटिस जारी की गई और बताया गया कि ये जो राज्य कृषि सेवा का विज्ञापन है ये अप्रैल में जारी किया जाएगा। पदों की संख्या इसमें दो सौ अड़सठ रहेगी और आप लोग जानते हैं आचार संहिता लागू है, उसके बाद भी लोक सेवा आयोग की तरफ से ये विज्ञापन जारी करने की नोटिस जारी की गई है। अब इसी के बारे में बताया गया कि लोक सेवा आयोग कृषि सेवा के अंतर्गत दो सौ अड़सठ पदों पर भर्ती करेगा। आयोग की ओर से सम्मिलित राज्य कृषि सेवा 2024 के अंतर्गत इन पदों पर भर्ती की जाएगी। इसके लिए अप्रैल के पहले सप्ताह में विज्ञापन संभावित है। इसी के साथ आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। हालांकि आवेदन से पहले प्रतियोगियों को ओटीआर करना होगा। आर ओ ए आर ओ 2023 का पेपर आउट होने के विवाद के बाद कई भर्ती परीक्षाएं स्थगित करनी पड़ी। इनमें पीसीएस, स्टाफ नर्स, अपर निजी सचिव समेत अन्य कई भर्तियां शामिल हैं। हालांकि इसी के साथ आयोग की ओर से नई भर्तियों के लिए आवेदन लिए जाने की प्रक्रिया भी शुरू है। अब इसी क्रम में कृषि सेवा में भर्ती की घोषणा की गई है। तो दो सौ अड़सठ पदों पर यह विज्ञापन आएगा। अप्रैल के पहले सप्ताह में इसका विज्ञापन जारी होना है। तो आप लोग जो भी इस पत्र पद के लिए एलिजिबल हैं, आप लोग थोड़ा अपना ओटीआर कंप्लीट करिएगा। यहाँ पर देखिए आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है। घटना परसों की है, लेकिन कल समाचार पत्रों में कुछ आया था। आज सभी समाचार पत्रों में इसके बारे में दिया गया है कि नशे में धुत सिपाही ने गोलियां बरसाकर की शिक्षक की हत्या। यूपी बोर्ड की उत्तर पुस्तिकाएं जमा कराने गए थे। तो मामूली सा विवाद था। शिक्षक का नाम है धर्मेंद्र कुमार, इनकी ड्यूटी लगाई गई थी बोर्ड कॉपियों को एक ज़िले से दूसरे ज़िले में शिफ्ट करने में। उनके साथ एक शिक्षक और थे और दो पुलिसकर्मी थे और फोर्थ क्लास थे। वाराणसी में ये तैनात थे और मुजफ्फरनगर ये गए थे बोर्ड कॉपियों में ट्रक के साथ। तो वहीं पर जो इनके साथ में सुरक्षाकर्मी थे, ठीक है, इनकी थोड़ी सी बहस हुई। बहस क्या हुई, मात्र तंबाकू ना देने की वजह से। जो पुलिसकर्मी था वो तंबाकू मांग रहा था, इनके इन्होंने तंबाकू नहीं दिया और इसी मामले में विवाद हो गया मामूली सा। और उस पुलिसकर्मी ने अपने पास जो रिवॉल्वर रखी थी, कार्बाइन रखी थी, उस कार्बाइन से कई सारी गोलियां इनको मारी और मौके पर ही इनकी डेथ हो गई। तो इसी मामले को लेकर के कल जो है प्रदेश के लगभग सभी जो मूल्यांकन केंद्र हैं वहाँ पर इसका जो है आंदोलन हुआ और जो है इसमें मुआवजा देने की बात की गई, आरोपी गिरफ्तार करने की बात की गई। उसी कड़ी में आप देखेंगे तो यहाँ पर आज समाचार पत्रों में दिया गया है। देखिए यहाँ पर दिया गया चौंतीस केंद्रों पर शिक्षकों ने नहीं जांची कॉपियाँ। यूपी बोर्ड की कॉपियाँ लेकर पहुँचे शिक्षक के मुजफ्फरनगर में हत्या के विरोध में किया कार बहिष्कार। कल कार बहिष्कार किया गया है और चौंतीस केंद्र पूरे उत्तर प्रदेश में यहाँ पर कॉपियों की जांच नहीं जांची गई हैं। और तो मृतक आश्रित को एक करोड़ मुआवजे की मांग उठाई गई है, साथ में सर नौकरी की मांग उठाई गई है और कई सारे यहाँ पर जो है मामले हैं। लेकिन सरकार की तरफ से कल इसमें आश्वासन दिया गया मात्र पच्चीस लाख का। पच्चीस लाख के बारे में यहाँ पर जो है आदेश है और उसके लिए आदेशित किया गया कि पच्चीस लाख इनको दिया जाए। लेकिन जो भी शिक्षक संगठन इसके लिए भी तैयार नहीं है। आज भी देखो मूल्यांकन होता है या नहीं होता है। यहाँ पर देखिए अपडेट है सिपाही भर्ती को लेकर के कि पर्चा लीक होने से पहले हुई 80 करोड़ की बंदरबांट, जांच में खुलासा, साजिश में शामिल रहे दो दर्जन से अधिक आरोपी। तो उसी के बारे में बताया गया कि सिपाही भर्ती और समीक्षा अधिकारी भर्ती परीक्षा लीक मामले की जांच में एक और खुलासा हुआ है। पड़ताल में सामने आया है कि दोनों परीक्षाओं का पर्चा लीक कराने से पहले ही जाल में फंसे अभ्यर्थियों से 80 करोड़ रुपए से अधिक की वसूली हो चुकी थी। कुछ समय में ही इतनी बड़ी रकम की बंदरबांट कर ली गई। 70 करोड़ सिपाही भर्ती परीक्षा, करीब 10 करोड़ आर ओ ए आर ओ भर्ती परीक्षा लीक कराने के नाम पर वसूले गए थे। तो आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा भ्रष्टाचार हुआ सिपाही भर्ती में, आर ओ ए और भर्ती में। अब ये जांच में खुलासा हो रहा है। यहाँ देखिए अपडेट है कि अब बीए डिग्री धारक भी करेंगे एमएससी की पढ़ाई। एमएससी की पढ़ाई करने के लिए सामान्यतः बीएससी की डिग्री होना जरूरी है, लेकिन लखनऊ विश्वविद्यालय में नई शिक्षा नीति के तहत अब बीए करने वाले विद्यार्थी भी एमएससी में एडमिशन ले सकते हैं। विश्वविद्यालय ने अपने अधिनियम में इस संबंध में बदलाव कर दिया है। अगले सत्र से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक करने वाले विद्यार्थी किसी भी विषय में परास्नातक की पढ़ाई कर पाएंगे। इसके लिए उनको सिर्फ प्रवेश परीक्षा पास करनी होगी। परीक्षा पास करने के बाद उन्हें उन्हें की पसंद की कक्षा में प्रवेश मिल जाएगा। इसमें उनकी स्नातक की डिग्री किसी भी स्ट्रीम में हो, इसके का कोई मतलब नहीं रहेगा। लखनऊ विश्वविद्यालय की dean academics professor Geetanjali Mishra ने बताया कि नई शिक्षा नीति में पढ़ाई के लिए अनिवार्यता और नियमों के बजाय विद्यार्थी की पसंद को प्रमुखता दी गई है। तो कुल मिलाकर के एक अच्छी अपडेट है कि जो लोग बीए कर रहे हैं, अगर वो एमएससी करना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं। नई शिक्षा नीति के तहत व्यवस्था लागू की गई है। यहाँ देखिए अपडेट है कि एनपीएस खाते के लिए अप्रैल से दोहरी सुरक्षा।
राष्ट्रीय पेंशन योजना यानी एनपीएस के खाते में लॉगिन करने की प्रक्रिया में अप्रैल से बड़ा बदलाव होने जा रहा है। इसके लिए दोहरी सुरक्षा व्यवस्था यानी टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लागू होगा। इसमें एनपीएस सदस्यों को आधार सत्यापन, मोबाइल पर आए ओटीपी के आधार पर लॉगिन करना होगा। तो ये व्यवस्था जो है अप्रैल 2024 से लागू हो जाएगी। पीएफआरडीए ने हाल ही में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को अनिवार्य कर दिया है। नियामक का कहना है कि इससे एनपीएस खाते की सुरक्षा बढ़ेगी। तो जो भी एनपीएस खाते में अगर आप लॉगिन करना चाहते हो तो अब आपको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा। बिहार शिक्षक भर्ती Paper Leak मामले को लेकर के देखिए अपडेट है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के प्रश्न पत्र की कॉपी छपाई से पहले ही ली गई थी पेन ड्राइव में। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा के तृतीय चरण के Paper Leak मामले की जांच का दायरा बढ़ता जा रहा है। आर्थिक अपराध इकाई यानी ईओयू की जांच में बातें सामने आई है कि साल्वर गिरोह को पेनड्राइव में परीक्षा के प्रश्न पत्र की सॉफ्ट कॉपी दी गई थी। सूत्रों के अनुसार हजारीबाग में छापेमारी के दौरान साल्वर गिरोह के पास मिले प्रश्न पत्र पर बारकोड भी नहीं है। ऐसे में आशंका है कि प्रश्न में जाने से पहले या प्रश्न पत्र की छपाई से पहले ही प्रश्न पत्र की सॉफ्ट कॉपी ले ली गई थी। ईओयू को शक है कि इसमें परीक्षा संचालन से जुड़ा कोई अहम व्यक्ति शामिल हो सकता है। परीक्षा का प्रश्न पत्र की छपाई करने वाले एजेंसी और प्रिंटिंग प्रेस भी जांच के दायरे में है। तो एक बड़ा खुलासा देखिए हुआ है कि पेपर छपने से पहले ही Paper Leak किया गया। एनसीटीई ने चार वर्षीय B.Ed के लिए कॉलेजों से मांगा आवेदन। एनसीटीई ने कॉलेजों से चार वर्षीय B.Ed कोर्स शुरू करने के लिए आवेदन मांगा है। वर्ष 2025 से एनसीटीई चार वर्षीय B.Ed कोर्स चलाएगी। नई शिक्षा नीति के तहत एनसीटीई ने B.Ed कोर्स का प्रारूप बदला है। चार वर्षीय B.Ed कोर्स के लिए कॉलेज इकतीस मई तक आवेदन कर सकते हैं। एनसीटीई ने आवेदन करने के लिए मानक भी तैयार किए गए हैं। जिन संस्थानों का नया ग्रेडिंग मिला होगा वही कॉलेज इस कोर्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। हालांकि बी आर ए बी यू के तिरसठ में से किसी भी कॉलेज की नई ग्रेडिंग नहीं है। नैक के अलावा एन आई आर एफ के रैंकिंग भी कॉलेजों की होनी चाहिए। तो फिलहाल ये आवेदन मांगे गए हैं चार वर्षीय B.Ed के लिए सभी विद्यालयों से। दोस्तों ये हो गई आज की सभी सूचनाएं। उम्मीद करेंगे वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट्स के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ये भी सूचनाएं हमें हमारे टेलीग्राम से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।